My dear student, class third, मैं Reeta Mishra, आपकी हिंदी टीचर। तो हम आज आपको बुक में चैप्टर वन रीड करना सिखाएंगे। तो आपके चैप्टर का, आपके पाठ का क्या नाम है, आगे बढ़ते जाएंगे। और इस कविता को किसने लिखा है? मिस्टर देवप्रकाश गुप्त जी ने लिखा है। आपकी कविता के कवि का नाम है मिस्टर देवप्रकाश गुप्त। तो गुप्त जी ने कविता के माध्यम से बच्चों के नए उत्साह, जोश और उनकी जिज्ञासा और उनकी भावनाओं को दर्शाया है, बताया है कि कैसे चलेंगे हम, क्या करेंगे। तो आइए हम कविता पढ़ते हैं, पहले रीड करते हैं। हम भारत के नए सिपाही, आगे बढ़ते जाएंगे, वक्त पड़ा तो अंगारों पर चलकर भी मुस्कराएंगे। चाहे कितना अंधकार हो या चढ़ाव हो या उतार हो, हिम्मत कभी न हारेंगे हम, हंसती सुबह बुलाएंगे। तो कवि ने क्या कहा है कि हम भारत के नए सिपाही हैं, यानी कि हम नन्हे सिपाही हैं, नए सिपाही हैं, आगे बढ़ते जाएंगे, आगे ही आगे बढ़ते जाएंगे, अपने कदम बढ़ाते जाएंगे। वक्त पड़ा तो यानी कि समय आया तो हम अंगारों यानी आग पर भी चल कर के मुस्कराएंगे, हंसेंगे। चाहे जितना अंधकार हो यानी कि चाहे जितना अंधेरा हो या चढ़ाव हो या उतार हो, यानी कि चाहे जितना ऊंचा नीचा हो, चढ़ना हो हमको, चढ़ना उतरना हो, पर हम कभी हिम्मत अपनी नहीं हारेंगे, अपनी हिम्मत को हम नहीं हारेंगे, हंसती सुबह हम लाएंगे। तो बच्चा क्या कहता है कि हम साहस के साथ, हिम्मत के साथ अपना साहस हम कभी नहीं हारेंगे, यानी कि हम अपनी हिम्मत को कभी नहीं खोएंगे और हम हंसती हुई सुबह बुलाएंगे। हम भारत के क्या हैं, हम हम भारत के नए सिपाही हैं और हम अपने कदमों को आगे बढ़ाते हुए जाएंगे। समय आने पर हम आग पर भी चल कर के मुस्कुराते रहेंगे, हंसते रहेंगे, चाहे जितना अंधेरा हो, चाहे जितना चढ़ना हो, चाहे जितना उतरना हो, चढ़ाव उतार हो, कुछ भी हो, पर हम हिम्मत नहीं हारेंगे। क्या नहीं हारेंगे? हिम्मत नहीं हारेंगे। हम अपना साहस नहीं हारेंगे, नहीं खोएंगे और हम क्या करेंगे, एक हंसती हुई सुबह लेकर के आएंगे। तो हम बाकी का टॉपिक आपको कल बताएंगे। Bye, good day.